सरकारे कोई भी हो लेकिन ये तैय है कि बालू खरनन को कोई नहीं रोख सकता बल्कि भाजबा की यूगी सरकार में बालू माफियाओं ने तो अभी तक के सारे रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिये है ऐसा लगता है कि प्रदेश में गुंडों माफियाओं और नेताओं के गुर्गों के पास बालू खरनन के सिवा कोई दूसरा काम ही नहीं बचा है यहाँ दिन रात बालू का उठान किया जा रहा है जिसमें सारे नियम कानून को तोड़ कर बालू का खरनन किया जा रहा है अवैद खनन में माफियाओं ने पूरी जान जोप दी है आपको बता दे कि नियमों के अनूसार 30 जुन के बाद सभी मोरम खदान बंद हो जाते हैं और फिर 3 महिने तक डंप की होई बालू को ही महंगे दामों पर बेचा जाता है यही कारण है कि बालू माफिया अपने दंप पर अधिक से अधिक मोरम डंप करने में लगे हुए है आपको बता दे कि बालू खंड संचालक अपने घाट से अधिक से अधिक मोरम निकालने के लिए सभी हत कंडे अपना रही है खंड पर ना तो NGT के गाइडलाइन्स का खयाल रखा जा रहा है और ना ही अपने मोरम खंड सीमा का खंड शेत्रों में जहां भी बालू दिखती है वहाँ हैवी पोकलेंड मशीनों से बड़े बड़े गड़े कर बालू निकाली जा रही है जबकि बालू खंड पर सतह से केवल तीन मीटर तक बालू निकालनी की अनुमती होती है वही जलधारा के बीच से बालू निकालनी की सख्त मना ही है लेकिन फिर भी माफियाओं ने नदी की जलधारा को रोक कर उस पर कच्चा पुल बना दिया और अंदर तक जाकर दिन रात बालू का अवयद खनन कर रही है ग्रामिडों की माने तो वस रही खंड संक्या दो में दिन रात हैवी पोकलेन मशीने गुजरती है जिससे सैक्डो ओवरलोड वाहन भरी जाते है ट्रकों की ओवरलोड होने की वज़ह से ट्रक धीमे चलते हैं और जाम का कारण भी बनते हैं वहीं कई शिकायतों के बाद भी ना तो खनी जविभाग के लुग कारवाई को आगे आते हैं ना ही जिला प्रशासन या पुलीस सूत्रों की माने तो सभी घाटू से अधिकारियों को अच्छी खासी मलाई खाने को मिल जाती है फिर आखिर कारवाई क्यों होगी हमीर पूर से विरंदर वर्मा वद्दिवेश दिवेदी के रेपोर्ट संसकार सेवा समत्पन शिक्षा के माध्यम से देश को उन्नती के मार्ग पल ले जाना है हमारा उद्देश हम हैं शिरी राउत्पुरा सरकार कुरूप आफ इंस्टिटूशन जहासी बी फार्मा, डी फार्मा, बी एट बी ए और आई टी आई डिप्लोमा के लिए आज ही एड्मिशन ने है